नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
आज नरेंद्र मोदी तीसरी बार लेंगे प्रधानमंत्री पद की शपथ। देश के निवर्तमान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 9 जून को तीसरी बार देश की सत्ता संभालने जा रहे हैं। 9 जून को प्रधानमंत्री के पद और गोपनीयता की शपथ लेने के साथ ही वह पंडित जवाहरलाल नेहरू के बाद ऐसा करने वाले देश के दूसरे प्रधानमंत्री होंगे। इस ऐतिहासिक समारोह को गवाह बनने के लिए विदेश से भी प्रतिनिधि आ रहे हैं। इनमें मालदीव, श्रीलंका, बांग्लादेश सहित कई देशों के शीर्ष नेता शामिल हैं। बता दें, लोकसभा चुनाव 2024 के नतीजे में एनडीए को बहुमत मिलने और एनडीए के नेता चुने जाने के बाद देश की राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने नरेंद्र मोदी को प्रधानमंत्री पद की शपथ लेने के लिए आमंत्रित कर दिया है। इस बार पीएम मोदी की कैबिनेट में एनडीए गठबंधन दलों के नेताओं को भी वरीयता मिलेगी। इस गठबंधन में बीजेपी के अलावा TDP, JDU, NCP, Shiv Sena, LJP, Ramvilas समेत अन्य पार्टी और निर्दलीय सांसद भी शामिल हैं। सबने मिलकर नरेंद्र मोदी को अपना नेता चुना है। नरेंद्र मोदी के शपथ ग्रहण की तारीख 9 जून तारीख की गई है। झारखंड में विधानसभा चुनाव की तैयारी शुरू। के रवि कुमार। मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी के रवि कुमार ने शुक्रवार को मुख्यालय स्थित सभागार में सभी जिलों के उप निर्वाचन पदाधिकारियों के साथ बैठक की। आगामी विधानसभा चुनाव में मतदान प्रतिशत बढ़ाने का निर्देश दिया है। उन्होंने कहा है कि आगामी विधानसभा चुनाव के लिए अभी से तैयारी शुरू कर दे। विधानसभा निर्वाचन के परिप्रेक्ष्य में मतदाता सूची के प्रकाशन का कट ऑफ डेट एक अक्टूबर रखा जा रहा है। इसके पूर्व घर घर जाकर मतदाताओं का पुनरीक्षण कर ले। श्री कुमार ने कहा है कि राज्य में लोकसभा निर्वाचन निष्पक्ष, भयमुक्त और शांतिपूर्ण ढंग से संपन्न हुआ है। इसमें सभी पदाधिकारियों, कर्मियों ने अपनी महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है। इस बाबत लोकसभा चुनाव के दौरान बने बूथ अवेयरनेस समूहों और ईएलसी समूहों को सक्रिय करना होगा। उन्होंने निर्देश दिया है कि सरकारी भवनों आदि पर दीवार लेखन कर संबंधित बूथ लेवल अफसर का नाम एवं नंबर अंकित कराए। बाबूलाल ने कहा, एक कठपुतली मुख्यमंत्री साबित हो रहे। सांसद निशिकांत दुबे के बाद अब झारखंड प्रदेश भाजपा के अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी ने सीएम चंपाई सोरेन पर वार किया है। उन्होंने कहा कि मुझे सरकार की मंशा ठीक नहीं लगती है, सरकार की नीयत ही नहीं है नौकरी देने की। हेमंत सोरेन और चंपाई सोरेन युवाओं की मांग को अनसुना कर राजनीति रोटियां सेक रहे हैं। पाँच लाख नौकरी का जुमला देने वाली झामुमो कांग्रेस सरकार युवाओं के साथ घातक छल कर रही है। युवा शक्ति एकजुट होकर बहरी गूंगी सरकार के घमंड और वजूद को नेस्तनाबूद कर देगी। उन्होंने कहा है कि झारखंड ने सीएम चंपाई सोरेन जैसा रीढ़ विहीन मुख्यमंत्री आज तक नहीं देखा। आलमगीर आलम के भ्रष्टाचार उजागर होने के बावजूद चंपाई सोरेन ने आलमगीर आलम को मंत्रिमंडल से बर्खास्त करने की हिम्मत नहीं जुटाई। एक कठपुतली मुख्यमंत्री साबित हो रहे हैं।
चंपाई सोरेन के लिए सात दिन महत्वपूर्ण निशिकांत दुबे। भाजपा सांसद निशिकांत दुबे का एक्स पोस्ट पर किया गया ट्वीट एक बार फिर सुर्खियों में है। अपने ट्वीट में निशिकांत दुबे ने कहा है कि मुख्यमंत्री चंपाई सोरेन होशियार रहे, कल्पना भाभी आ गई हैं। झारखंड की वर्तमान सरकार के लिए आने वाले सात दिन बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाले हैं। इस ट्वीट को तेईस हज़ार लोगों ने अब तक देखा है। निशिकांत दुबे के पोस्ट को लेकर बवाल मच गया है। बताते चले कि पूर्व सीएम हेमंत सोरेन की पत्नी Kalpana Soren ने गांडे विधानसभा उपचुनाव जीत लिया है। उन्होंने चुनाव में भाजपा के उम्मीदवार दिलीप वर्मा को हराया है। वैसे भाजपा की तरफ से पहले से यह कहा जा रहा था कि झारखंड में लोकसभा चुनाव के परिणाम के बाद राजनीति उठापलट होगी। प्रदेश के वर्तमान Cm champai Soren की अपनी कुर्सी गंवानी होगी। नरेंद्र मोदी की तीसरी बार सरकार बनने पर झारखंड में 9 जून को मनेगा उत्सव। नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में लगातार तीसरी बार केंद्र में सरकार बनने जा रहा है। झारखंड प्रदेश भारतीय जनता पार्टी भाजपा ने उत्सव के रूप में मनाने जा रही है। प्रदेश भाजपा अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी ने इसका ऐलान किया है। झारखंड के प्रथम मुख्यमंत्री और वर्तमान में झारखंड प्रदेश भाजपा अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी ने शनिवार को कहा है कि नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में तीसरी बार एनडीए की सरकार बन रही है। इस अवसर पर झारखंड इसका उत्सव मनाएगा। उन्होंने कहा है कि विश्व के सर्वाधिक लोकप्रिय नेता नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में तीसरी बार एनडीए सरकार के शपथ ग्रहण की तैयारी अंतिम चरण में है। बाबूलाल मरांडी ने कहा है कि पूरे देश से न्यू निर्वाचित सांसद दिल्ली पहुँच गए हैं। सभी प्रदेशों से पार्टी के प्रदेश पदाधिकारी, मोर्चा के प्रदेश अध्यक्ष, जिला अध्यक्ष, प्रभारी, लोकसभा और विधानसभा क्षेत्र के संयोजक एवं प्रभारी सहित हजारों कार्यकर्ता 9 जून को तीसरी बार पीएम नरेंद्र मोदी की सरकार के शपथ ग्रहण समारोह में शामिल होंगे। झारखंड के सरकारी विद्यालयों की दीवारों पर होगी शिक्षकों की जानकारी। झारखंड के सभी सरकारी स्कूलों के विद्यालयों की दीवारों पर शिक्षकों की जानकारी होगी। इसके लिए सभी जिलों को स्कूलों की दीवारों पर इसे लिखवाने का निर्देश दिया गया है। झारखंड शैक्षणिक अनुसंधान व प्रशिक्षण परिषद के निदेशक आदित्य रंजन ने सभी डीईओ, डीएससी को निर्देश दिया है कि दीवारों पर शिक्षकों के नाम, मोबाइल नंबर और विद्यालय का नाम लिखा जाएगा। इसके अलावा माई स्कूल माई प्राइड में अभिवादन करते स्कूल ड्रेस में दो बच्चे की तस्वीरें होगी। वहीं स्कूल के विभिन्न क्लास या भवन का नाम महापुरुषों व वैज्ञानिकों के नाम पर होगा। आदर्श विद्यार्थी के गुण, आदर्श शिक्षक के गुण, विभिन्न हाउस के पद धारक का नाम, बाल सांसद के पद धारकों के नाम व कार्य, आदर्श वर्ग कक्ष की तस्वीर और डिस्प्ले की पूरी जानकारी देंगे। एचईसी कर्मियों को 15 जून तक वेतन नहीं तो 16 से प्लांट होगा ठप। एचईसी कर्मियों को यदि 15 जून तक बकाया वेतन, जनवरी से पे स्केल एवं अन्य दस्तावेज नहीं मिले तो 16 से तीनों प्लांट को ठप कर कामगार आंदोलन करेंगे। यह घोषणा शनिवार को एचईसी बचाओ मजदूर जनसंघर्ष समिति के एफएफपी शेड में हुई सभा में की गई है। कहा गया है कि प्रबंध वादों से मुकर रहा है, न वेतन मिल रहा है न ही पदोन्नति। जनवरी से पे स्केल भी मिलना बंद हो गया है।
सीपीएफ लेजर और फॉर्म 16 भी नहीं दिया जा रहा। इससे वास्तविक स्थिति की जानकारी नहीं मिल पा रही। ऐसे में प्रबंधन 15 जून तक वेतन और पे स्केल जारी करे। बैठक में कहा गया है कि नए उत्पाद निदेशक के योगदान के बाद एचईसी की स्थिति और गिरावट आई है। शिक्षकों की पदोन्नति पर शिक्षा विभाग ने जिलों से मांगी रिपोर्ट। झारखंड के प्रारंभिक स्कूलों के शिक्षकों की विभिन्न ग्रेडों में प्रोन्नति को लेकर शिक्षा विभाग ने सभी जिलों से रिपोर्ट मांगी है। स्कूली शिक्षा और साक्षरता विभाग के संयुक्त सचिव नंद किशोर लाल ने सभी जिला शिक्षा अधीक्षकों को निर्देश दिया है कि जिले स्पष्ट करें कि शिक्षकों की वरीयता सूची का प्रकाशन किया गया है या नहीं। साथ ही ग्रेड चार के पदों को कोटिवार जानकारी देनी है। इसमें स्वीकृत, कार्यरत और खाली पदों की संख्या देनी है। तीनों कोटि में सामान्य एससी, एसटी और कुल शिक्षकों की संख्या देनी होगी। जिलों को विज्ञान, गणित, सामाजिक विज्ञान, कला और भाषा के लिए अलग अलग जानकारी देनी होगी। झारखंड में 12 जून तक लू का प्रकोप, 13 से राहत। झारखंड में 12 जून के बाद ही गर्मी से राहत की उम्मीद है। मौसम विभाग के अनुसार 13 जून से गर्म पछुआ हवा का रुख बदलेगा। हवा का रुख दक्षिणी पूर्व की ओर होने से कहीं कहीं बारिश हो सकती है। इससे तापमान में नमी से गर्मी में कमी आ सकती है। मौसम विभाग ने राज्य के सभी हिस्सों में अगले चार दिन यानी 9 जून से 12 जून तक हीट वेव का अलर्ट जारी किया है। इस दौरान संताल परगना का तापमान 45 डिग्री या उससे ऊपर पहुँचने की संभावना है। वहीं पलामू प्रमंडल समेत चतरा, कोडरमा और हजारीबाग जिले में भीषण गर्मी रह सकती है। इस दौरान रांची समेत राज्य के दक्षिणी भागों में भी अधिकतम तापमान में एक से दो डिग्री वृद्धि की संभावना है। रांची के तेरह प्रखंडों में बानवे सेविका सहायिकाओं की होगी नियुक्ति। रांची जिले के आंगनबाड़ी केंद्रों में सेविका सहायिकाओं की नियुक्ति प्रक्रिया शुरू हो गई है। इसके लिए ग्राम सभा करने का आदेश शनिवार को जारी किया गया। जिले के तेरह प्रखंडों के विभिन्न आंगनबाड़ी केंद्रों पर बानवे सेविका और सहायिकाओं की नियुक्ति प्रक्रिया शुरू की गई है। जिले के बेडो, बुढ़मू, बुड्डू, चान्हो, मांडर, लापुंग, नगड़ी, नामकुम, ओरमांझी, रातू, रांची सदर, सिली, तमाड़ प्रखंड के आंगनबाड़ी केंद्रों में रिक्त पदों पर नियुक्ति की जाएगी। आदेश में उन्नीस से उनतीस जून तक ग्राम सभा कर चयन प्रक्रिया पूरी करने को कहा गया है। अलग अलग प्रखंड में ग्राम सभा की तिथि और समय अलग अलग निर्धारित की गई है। आम सभा की अध्यक्षता के लिए बीडीओ और अंचल अधिकारियों को प्रतिनियुक्त भी कर दिया गया है। सरना कोड पर मुहर, तब पीएम मोदी को बधाई। जेएमएम झारखंड मुक्ति मोर्चा ने कहा है कि पार्टी इसी शर्त पर नरेंद्र मोदी को प्रधानमंत्री पद की शपथ लेने की शुभकामनाएँ देगी जब वे संसद के पहले अधिवेशन में चार बातों पर मुहर लगाएँगे। ये चार बातों में सरना धर्म कोड और 27 प्रतिशत ओबीसी आरक्षण का प्रस्ताव, अग्निवीर योजना को समाप्त करना, सरकारी विभागों में रिक्त 50 लाख पदों पर विज्ञप्ति जारी करने और महँगाई कम करने के साथ राज्यों को जीएसटी का पैसा लौटाने से संबंधित है। उक्त बातें पार्टी के वरिष्ठ नेता सुप्रियो भट्टाचार्य ने पार्टी मुख्यालय में प्रेस वार्ता कर कही है। इस दौरान उन्होंने संसद में दिए कार्यकारी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के भाषण पर भी तंज कसा है। उन्होंने कहा है कि एनडीए का नेता चुने गए कार्यकारी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने जो भाषण दिया, वह साफ बताता है कि वे नैतिक तौर पर पीएम के दावेदार नहीं रहे। मैट्रिक और इंटर का कंपार्टमेंटल पास करने पर मिलेगा डिवीजन। मैट्रिक और इंटरमीडिएट की कंपार्टमेंटल परीक्षा में पास करने वाले छात्र छात्राओं को अब डिवीजन दिया जाएगा। Jharkhand एकेडमिक काउंसिल पहली बार ऐसी व्यवस्था करने जा रहा है। वर्तमान में मैट्रिक और इंटरमीडिएट कंपार्टमेंटल के लिए आवेदन भरे जा रहे हैं। 12 जून तक बिना विलंब शुल्क के आवेदन किए जाने हैं। पिछले वर्ष 2023 तक मैट्रिक और इंटरमीडिएट में पास नहीं करने वाले छात्र छात्रा कंपार्टमेंटल की परीक्षा देते थे। इसमें पास करने के बाद छात्र छात्राओं को सिर्फ पास का सर्टिफिकेट दिया जाता था, उन्हें कोई डिवीजन नहीं दिया जाता था। जैक ने इसमें बदलाव किया है। इस बार मैट्रिक इंटर की कंपार्टमेंटल परीक्षा पास करने वाले छात्र छात्राओं को उनके सभी विषयों के अंकों के आधार पर डिवीजन देने का निर्णय लिया गया है। शिक्षक पात्रता परीक्षा जुलाई अगस्त में आयोजित होगी। Jharkhand में आठ साल बाद जुलाई अगस्त में शिक्षक पात्रता परीक्षा टेट हो सकेगी। स्कूली शिक्षा व साक्षरता विभाग की ओर से संशोधित नियमावली का नोटिफिकेशन जारी करने के बाद Jharkhand एकेडमिक काउंसिल टेट के आयोजन को लेकर शेड्यूल जारी करेगा। इसमें 2016 के बाद बीएड और डीएलएड करने वाले छात्र छात्राएं शामिल हो सकेंगे। शिक्षक पात्रता परीक्षा के लिए 16 मार्च 2024 को ही राज्य कैबिनेट ने नियमावली में संशोधन किया था। लोकसभा चुनाव को लेकर इसी दिन आचार संहिता लग जाने के कारण इसका नोटिफिकेशन जारी नहीं हो सका। स्कूली शिक्षा व साक्षरता विभाग ने इसे तैयार कर रखा है और अगले सप्ताह तक इसके जारी होने की संभावना है। Jharkhand में 10 जून से स्कूल खोलने की मांग। पासपा प्रदेश अध्यक्ष आलोक कुमार दुबे की अध्यक्षता में निजी विद्यालयों के संचालकों और प्राचार्यों की बैठक शुक्रवार को हरमू स्थित कार्यालय में हुई। शिक्षकों ने भीषण गर्मी को देखते हुए सरकार से अनुरोध किया है कि 10 जून से स्कूल खोला जाए। शिक्षकों ने कहा है कि इस समय काफ़ी गर्मी है और यह बच्चों के लिए घातक साबित हो सकता है, इसलिए जब तक मानसून ब्रेक नहीं कर सकता स्कूल संचालन की अनुमति नहीं दी जानी चाहिए। पासवा अध्यक्ष ने कहा है कि शनिवार को पासवा का कॉन्फ्रेंस पतरातू में होने जा रहा है, जहां निजी विद्यालयों की विभिन्न समस्याओं पर चर्चा होगी। नई शिक्षा नीति पर शिक्षाविद व्याख्यान देंगे। दसवीं और बारहवीं के टॉपर को राज्य स्तर एवं जिला स्तर पर सम्मानित किए जाने को लेकर भी चर्चा की जाएगी। पीएम मोदी के शपथ ग्रहण समारोह में शामिल होंगे Jharkhand के लोको पायलट एएसपी तिर्की। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के शपथ ग्रहण समारोह में रांची रेल डिवीजन के लोको पायलट को आमंत्रित किया गया है। रांची हावड़ा व रांची बनारस वंदे भारत ट्रेन के लोको पायलट एएसपी तिर्की शपथ ग्रहण समारोह में भाग लेने के लिए शुक्रवार को विमान से दिल्ली गए हैं। ज्ञात हो कि देश भर के 10 लोको पायलट को प्रधानमंत्री मोदी के शपथ ग्रहण समारोह में शामिल होने के लिए आमंत्रित किया गया है। एएसपी तिर्की ने कहा है कि उन्हें बहुत खुशी हुई जब यह जानकारी मिली कि शपथ ग्रहण समारोह में भाग लेने के लिए उन्हें आमंत्रित किया गया है। यह उनके लिए बड़े सौभाग्य की बात है। धन्यवाद।